Welcome back guys. जब आप MTP kit लेते हो और उसकी जो पहली बड़ी गोली होती है mifepristone की, जब आप उसको ले लेते हो तो आपको bleeding start हो जाती है। और प्रीवियस वीडियोस में मैंने साफ-साफ बोला है कि फर्स्ट tablet जो mifepristone की होती है उसको लेने से bleeding start नहीं होती। अब बात ये हुई है कि रिसेंटली मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं, ईमेल भी आए लोगों के कि सर आपने तो बोला था कि फर्स्ट tablet से bleeding नहीं होती है और हमारे केस में तो जो bleeding का फ्लो है वो पीरियड्स जितना है या उससे ज़्यादा है, अब क्या करें। एक बात को लेकर और डर लगा रहता है लोगों को कि भाई अगर हमने फर्स्ट tablet ली है उससे ही इतना bleeding का फ्लो है, अगर हमने नेक्स्ट फोर tablet ले ली और अगर bleeding ज़्यादा हुई तो उसको मैनेज कैसे करेंगे। तो इस video में हम लोग ये डिस्कस करेंगे कि जो फर्स्ट tablet है उसको लेने के बाद bleeding क्यों होती है और आगे की फोर टैबलेट्स लेना ज़रूरी है कि नहीं है, और अगर हमने ली और आपको bleeding start हुई वो भी हैवी हुई तो उसको मैनेज कैसे करेंगे। तो ये सब बातें हम लोग इस video में डिस्कस करेंगे। मैं आपका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पर और बिना किसी देरी के आज की ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस देखिए, जो किट है उसमें आपको जो फर्स्ट tablet मिलती है mifepristone की, ये 200 मिलीग्राम की होती है। अगर इसके मोड ऑफ एक्शन की बात, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करें तो ये प्रोजेस्ट्रॉन के एंटागनिस्ट है, मतलब कि जो प्रोजेस्ट्रॉन है, जो प्रेगनेंसी का मेन हार्मोन है जिसके कारण प्रेगनेंसी रुकी रहती है। कैसे रुकती है जानते हैं? देखिए, जो बच्चेदानी है, मान लीजिए कि ये बच्चेदानी है और जो बेबी है, जो बच्चा है वो यूट्रस के अंदर, बच्चेदानी के अंदर जाके इम्प्लांट होता है। जो बच्चेदानी है उसकी जो इनर मोस्ट, जो अंदर वाली लेयर होती है उसको एंडोमेट्रियम लाइनिंग बोलती हैं। और जो प्रोजेस्ट्रॉन है उसके लेवल के हाई रहने के कारण जो एंडोमेट्रियम की लाइनिंग है वो थिक होती है, उसकी मोटाई बढ़ती है। क्यों होती है? ताकि शुरुआती स्टेज में जो भी इस थिक लाइनिंग के अंदर न्यूट्रिशन आए हैं वो बच्चे को मिल सकें और बच्चा फिर ग्रो हो सके। और फिर बच्चा ग्रो होने के बाद धीरे-धीरे मदर की ब्लड सप्लाई के साथ अटैच होता है प्लेसेंटा के थ्रू और फिर वो आगे डेवलप होता है, ठीक है। लेकिन शुरुआती स्टेज में जो एंडोमेट्रियम की लाइनिंग है उसकी मोटाई प्रोजेस्ट्रॉन के लेवल के कारण ही बनती है, ठीक है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर आपने mifepristone की tablet ली तो उससे प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल कम हो जाएगा, जो मोटाई थी वो नहीं रहेगी और जो ये लाइनिंग है वो टूट जाएगी। जो पहला काम है mifepristone का वो ये है कि प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल कम हो जाता है। नंबर टू, जो बच्चेदानी का मुंह है वो सॉफ्ट हो जाता है। नंबर तीन, कि जो बच्चेदानी का मुंह है वो खुलने लग जाता है, ठीक है।
पेंडिंग फोर टैबलेट्स जब आप लेते हो तो यूट्रस में कॉन्ट्रैक्शंस पैदा होती हैं। नेक्स्ट फोर टैबलेट्स लेने से जो कि मिसोप्रोस्टोल होती हैं, और जब सकुड़न पैदा होगी, जो कॉन्ट्रैक्शंस पैदा होगी, उससे जो प्रेगनेंसी के प्रोडक्ट्स होते हैं वो बच्चेदानी के मुंह के थ्रू शरीर से बाहर निकल जाते हैं, ठीक है। तो अब क्या हुआ कि कई लोगों को mifepristone की tablet लेने से ही bleeding start हो गई। यूजली कब होती है? नेक्स्ट फोर टैबलेट्स लेने से। तो bleeding start होने का पहला कारण तो ये है कि आपको कम दिनों की प्रेगनेंसी थी, ठीक है। अगर कम दिनों की प्रेगनेंसी होगी और जिनकी इम्यूनिटी काफ़ी अच्छी है, जिनके फीमेल्स हार्मोन काफ़ी अच्छे हैं, तो फिर आपके खुद के नेचुरल हार्मोन्स ने क्या किया, यूट्रस में कॉन्ट्रैक्शंस पैदा करना शुरू कर दिया। उससे क्या होता है, आपको bleeding start हो जाती है। दूसरा कारण ये होता है कि कभी-कभी फीमेल्स लोकल ब्रांड किट का यूज़ कर लेते हैं और उनसे फिर उनको अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट मिलता है। पहला तो ये कि भाई फर्स्ट tablet से ही bleeding start हो गई, और अगला कारण ये होता है कि भाई कभी-कभी लोग बहुत सारे एक्सपेरिमेंट करते हैं। एक्सपेरिमेंट क्या करते हैं, घरेलू नुस्खे अपना लेते हैं, होम रेमेडीज़ लेते हैं, फिर जब उससे काम नहीं होता फिर वो इन किट का यूज़ करते हैं। अब इतना सारा एक्सपेरिमेंट किया तो उनसे भी विड्रॉल bleeding होती है, ठीक है। और जब आप फर्स्ट tablet लेते हो तो बाय चांस फिर आपको bleeding start हो जाती है और फिर आप बोलते हो कि सर फर्स्ट tablet लेने से ही bleeding start हो गई। और कभी-कभी क्या होता है कि आपकी जो प्रेगनेंसी है वो ख़राब हो जाती है और आपको पता नहीं लगता। आपको पता होगा कि जो नेचुरल मिसकैरेज होते हैं वो बहुत ही साइलेंट तरीके से होते हैं और आपको बिना किसी साइन और सिम्टम्स के ही हो जाते हैं, ठीक है। तो जब आप फर्स्ट tablet लेते हो तो मिसकैरेज तो हुई, हुआ ही होता है, और फर्स्ट tablet लेने से आपका जो एंडोमेट्रियल लाइनिंग है वो अच्छे से टूट जाती है और फिर नेचुरल हार्मोन्स के कारण आपको यूट्रस में कॉन्ट्रैक्शन हुआ और bleeding start हुई। तो ये तो बात थी कि भाई bleeding क्यों स्टार्ट हुई फर्स्ट tablet से। अब हम लोग डिस्कस करते हैं कि आगे क्या करना है। तो आपको कुछ नहीं करना, जो आपको मैंने बताया है कि आपका जो नेक्स्ट प्रोसेस है mifepristone लेने के बाद 48 घंटे पर आपको नेक्स्ट फोर tablet मिसोप्रोस्टोल की लेनी है, वो आपको कंटिन्यू रखना है, ठीक है। अब फिर एक डर रहता है कि भाई फर्स्ट tablet से ही सर bleeding start हो गई, नेक्स्ट फोर tablet लेंगे, अगर उससे ज़्यादा हैवी bleeding हो गई तो फिर क्या करेंगे। देखिए ऐसा कुछ नहीं होता, जो भी आपको bleeding होनी है, जितना भी आपके अंदर प्रेगनेंसी के प्रोडक्ट्स होंगे वो bleeding के थ्रू ही बाहर निकलेंगे, ठीक है। तो आप फर्स्ट tablet लोगे और अगर आपकी सेवन वीक्स की प्रेगनेंसी होगी तो ही उतनी bleeding हो गई, और अगर आप पूरी किट लोगे तो भी आपको उतनी ही bleeding हो गई, ठीक है, क्योंकि जो bleeding है उसके थ्रू ही प्रेगनेंसी के प्रोडक्ट्स निकलेंगे और यूट्रस जब तक खाली नहीं होगा तब तक आपको bleeding रहेगी रहेगी। तो मान लीजिए कि आपने भाई फर्स्ट tablet ले ली है और आप पेंडिंग फोर टैबलेट्स नहीं ले रहे हो, तो जो प्रेगनेंसी के प्रोडक्ट्स हैं वो यूट्रस से बाहर निकलेंगे ही नहीं और आपको bleeding कंटिन्यूसली रहेगी, ठीक है। तो मेरे कहने का मतलब साफ-साफ इतना है कि आपको पेंडिंग फोर टैबलेट्स लेनी है, पूरी की पूरी किट लेनी है, ताकि जो आपका अबॉर्शन है वो कंप्लीटली हो जाए बिना किसी कॉम्प्लिकेशंस के। और घबराने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा हैवी bleeding नहीं होती है, उतनी ही होगी जितनी आपकी प्रेगनेंसी है। कभी-कभी ऐसा होता है कि आप ये वीडियो अगर काफ़ी टाइम के बाद सुन रहे हो, मतलब 48 घंटे से ज़्यादा का समय हो गया तो भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप सात दिनों के अंदर अंदर पेंडिंग फोर टैबलेट्स ले सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर सात दिन से ज़्यादा का टाइम हो गया है फिर आप एक बार डॉक्टर से कंसल्ट कर लीजिए, जो भी आपकी मेडिकल हिस्ट्री होगी पूरी की पूरी आपकी सिचुएशंस को देख के डॉक्टर एडवाइस कर देंगे कि भाई फर्स्ट tablet को लेना दोबारा से रिपीट करना ज़रूरी है कि नेक्स्ट फोर tablet लेने से ही आपका काम हो जाएगा। फिर मेथड भी ज़रूरी होते हैं कि आपको बक्कल कैविटी के थ्रू लेना है या फिर जीभ के नीचे रख के या फिर आपको वजाइनली लेनी है। जो सेकंड मेथड वाली वीडियो थी वो आपने अगर देखी होगी तो उसमें मैंने आपको बताया है कि कैसे लेनी होती है। तो ये सारा का सारा प्रोसेस है। लेकिन अगर आपको स्टिल कोई कॉम्प्लिकेशन है या फिर इसके रिगार्डिंग कोई प्रॉब्लम रह गई है जो कि मैंने आपको इस video में नहीं बताया, तो आप कमेंट कीजिए, कमेंट में आपको ज़रूर रिप्लाई मिलेगा। यहाँ तक सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट video में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए stay healthy, stay fit. Thanks for watching this video.